Hello dear friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम शुरू करेंगे MS word और इसमें इन वीडियोस में मैं आपको लगभग MS word के सारे टॉपिक्स कवर करूंगी। हम MS Word 2010 version कर रहे हैं। बेसिकली माइक्रो प्रोसेसर वर्ड जो है उसका यूज़ टेक्स्ट को टाइप करने में, स्पेलिंग मिस्टेक्स की जो गलतियां हैं उसको सही करने के लिए एंड जो आपका पेज है उसमें आपको पेज की सेटिंग करने में एंड पेज में जो आप टेक्स्ट लिखते हो उसके बीच में स्पेस के लिए एंड टेक्स्ट को अलग-अलग स्टाइल और आकार देने में और प्रिंट करके एक पेज सेटअप करने में बहुत इस, इसका यूज़ होता है। एंड कोई भी डॉक्यूमेंट बनाने के लिए हम MS word का यूज़ करते हैं, टेबल बनाने के लिए हम MS word का यूज़ करते हैं और बहुत से MS word के फीचर्स हैं हम जो हम आने वाली वीडियो में करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले MS word को शुरू करना। मैं आपको अलग-अलग वीडियो में MS word के को स्टार्ट करने के सभी तरीके बताऊंगी। आज हम डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करने वाले मेथड से MS word को ओपन करते हैं। तो चलिए सबसे पहले MS word को ओपन करती हूँ। यहाँ देखिए, सबसे पहले राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे चलेंगे आप। न्यू पे जाने के बाद यहाँ देखिए आप, आप यहाँ MS Word, PowerPoint जो भी आप यहाँ ओपन करना चाहते हैं ओपन करेंगे। हम यहाँ वर्ड ओपन कर रहे हैं। यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट मेरी MS word की एक फ़ाइल क्रिएट हो गई है। डेस्कटॉप पे मैंने इसे रखा है। अभी ये ओपन हो रहा है मेरा डॉक्यूमेंट। ये देखिए, ये MS Power, अ, Word की विंडो जो ओपन हो गई है। एंड आफ्टर that ये टाइटल बार है ऊपर, जहाँ हम सेव करते हैं डॉक्यूमेंट, उसका नाम शो होता है। एंड ये क्विक एक्सेस टूल बार है, जहाँ पर save, undo and redo option by default दिए हुए हैं। ऐड भी कर सकते हैं हम। अभी हम यहाँ पे इसको एक बार प्रैक्टिकली रन करते हैं। जैसे मैं यहाँ लिखती हूँ हेलो, अब मैंने इसको अंडू किया तो ये देखिए जो भी मैंने यहाँ पे वर्किंग की है वो कट हो जाएगी और रीडू में उसकी रिपीट हो रही है। देखिए अब यहाँ मैं एक और टूल बार ऐड करना चाहती हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ न्यू ऐड करना चाहती हूँ। जो भी हमें यहाँ चाहिए वो हम ऐड कर लेंगे। फ़िलहाल मैं यहाँ न्यू का ऐड करना चाहती हूँ। तो ये देखिए, न्यू डॉक्यूमेंट का भी एक टूल बार क्रिएट हो गया है मेरा। आफ्टर that ये मेन्यू बार है। हर एक मेन्यू बार में अलग-अलग रिबन्स में अलग-अलग ऑप्शंस हैं जिनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे। ये रिबन बार है, ये जो आपको एक लाइन दिखाई दे रही है ग्रिड लाइन वाली, इसके अंदर तीन ऑप्शंस हैं। अब इलस्ट्रेशंस में आपको ये picture, clip art, shape, smart art option मिलेंगे। टेबल में table and next page layout में देखिए अलग-अलग ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये सब फंक्शन हम डिटेल में स्टडी करेंगे मेन्यू बार्स में। अभी हम होम टैब को ओपन करके इसके ऑप्शंस करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख रही हूँ hello welcome to my YouTube channel, and उससे पहले मैं यहाँ पे सिलेक्ट करती हूँ। सिलेक्ट कैसे करेंगे, आप माउस का लेफ़्ट बटन दबाकर ड्रैग करें। अब यहाँ से मैं करेक्टर का साइज़ बड़ा कर रही हूँ। आप अपने वर्ड को यहाँ से मैं एरियल ले रही हूँ। आप अपने वर्ड को शिफ्ट बटन के साथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं और कंट्रोल ए दबाने से पूरा का पूरा टेक्स्ट सिलेक्ट हो जाएगा। मैंने इसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन किया है। Welcome to my YouTube channel. And यहाँ पर अभी ये देखिए मैंने पूरा का पूरा टेक्स्ट सिलेक्ट किया है शिफ्ट बटन के साथ एरो की। अब यहाँ ए दिखाई दे रहा है आपको, ये, ये देखिए बड़ा ए बड़ा करने के लिए एंड स्मॉल ए आपके करेक्टर को छोटा करने के लिए आप यहाँ पे ये फंक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम फाइल मेन्यू को ऑप्शन, ऑप्शन को क्लिक करते हैं। सबसे पहले क्लिक करेंगे सेव पर। आप किसी भी फाइल को सेव कर सकते हैं। ये मेरी फ़ाइल ऑलरेडी सेव है क्योंकि मैंने इसे डेस्कटॉप पे ऑलरेडी क्रिएट किया है। तो अभी हम यहाँ पर इसका ये शॉर्टकट है, यहाँ से भी सेव कर सकते हैं। अब मैं दोबारा चलती हूँ फाइल पर और इसकी कंट्रोल एस शॉर्टकट की है। अगर आप इसे कंट्रोल एस से भी सेव करना सक, कर सकते हैं, कंट्रोल एस की दबाकर। अभी हम इसे सेव एस करते हैं। एक ही फाइल को आप किसी और नाम से चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है।
यहाँ पर अपना नाम देंगे। अभी फ़िलहाल इसका नाम है my my new Microsoft Word document. यहाँ देखिए, अब मैंने यहाँ लोकेशन डेस्कटॉप चूज़ की है। इसका नाम मैं दे देती हूँ chapter one chapter one save. यहाँ पर वर्ड डॉक्यूमेंट में अगर आप, अगर हम वर्ड 97 2003 डॉक्यूमेंट को चूज़ करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट आपका 2003 वर्जन में भी ओपन हो जाएगा। ये डॉक्यूमेंट सेव पर क्लिक करेंगे। अब ये देखिए यहाँ पर ऊपर चैप्टर वन टाइटल आ गया है इसका, MS Word में chapter one title. And after that file menu में ही अगर आप कोई एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट खोलना चाहते हैं तो ओपन पे क्लिक करेंगे। ये आपके डॉक्यूमेंट ओपन हो गए हैं मेरे, क्योंकि मैंने डेस्कटॉप पे ही रखे हुए थे। एंड आफ्टर that close करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट आपका क्लोज हो जाएगा। न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट होगा। ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपका ब्लैंक डॉक्यूमेंट एक क्रिएट हो जाएगा। जब हम इसे प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो जैसा कि मैंने बताया है कि MS Word में हम कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट कर सकते हैं और उसकी सेटिंग भी कर सकते हैं। ये हम आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे डिटेल में। एंड लास्ट में मैं एग्ज़िट करती हूँ।